हेलो एवरीवन, key2blogging में आप सभी का स्वागत है। और इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि आप अपने Blogger website पे किस तरह से एक रीडिंग Progress Indicator और रीडिंग Progress Bar लगा सकते हैं। तो जब भी मैं पेज को स्क्रॉल डाउन करता हूं तो यहाँ पे एक रीडिंग इंडिकेटर दिखाता है एंड इस तरह से यूजर को पता चलता है कि कितना आर्टिकल वो पढ़ चुके हैं और कितना बाकी है। तो इसको लगाना बहुत ईजी है, आपको बस एक कोड डालना है अपने थीम कोड में। तो चलिए देखते हैं कैसे आप इसको लगा सकते हैं अपने Blogger website पे। तो सबसे पहले आपको Blogger डैशबोर्ड पे लॉगिन करना है और यहाँ पे थीम पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करना है। एंड पहले मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ जिससे कि वो हट जाए। एंड यहाँ पे मैं इसको स्क्रॉल डाउन करूँगा पूरा लास्ट में और यहाँ पे आपको मिलेगा क्लोजिंग बॉडी टैग। तो यहाँ पे आपको एक कोड पेस्ट करना है, तो मैं यहाँ पे इसको कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ। एंड कोड पेस्ट हो गया है क्लोजिंग बॉडी टैग के ऊपर एंड मैं इसको सेव कर लूँगा एंड मैं यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करता हूँ एंड आप देख सकते हैं ये रीडिंग Progress Bar शो हो रहा है। एंड मैं कोई भी दूसरा पोस्ट ओपन करूँगा तो रीडिंग Progress Bar शो होगा। तो आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो मैं इसको एक बार इंस्पेक्ट एलिमेंट पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे मैं ये रीडिंग Progress Bar को सिलेक्ट करता हूँ यहाँ पे। एंड आप देख सकते हैं जो Progress Bar का जो बैकग्राउंड कलर है टोमाटो, तो आप इसको चेंज कर सकते हैं डिफरेंट कलर में, जैसे रेड हो गया या ब्लू हो गया। तो आपको सर्च करना है dot progress bar and background colour पे। तो मैं यहाँ पे सर्च करूँगा सी एस एस कोड पे एंड आप देख सकते हैं जो progress bar dot progress bar और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर टोमाटो। तो मैं इसको चेंज कर लूँगा। तो मैं ये कलर कोड कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं इसको चेंज कर लेता हूँ एंड मैं इसको सेव कर लूँगा। एंड उसके बाद मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ एंड आप देख सकते हैं जो Progress Bar का कलर चेंज हो गया है। तो एक दूसरा पोस्ट ओपन करते हैं एंड यहाँ पे भी वो कलर चेंज हो गया है। तो इस तरह से आप अपने Blogger website पे एक रीडिंग Progress Bar लगा सकते हैं। एंड अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो के बारे में तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.